Patni ka dharm kya hai कि अगर धर्म से च्युत होता हुआ पति है तो उसे पत्नी धर्म के रास्ते पर लगाए, इसीलिए उसका नाम धर्म पत्नी है। धर्म के रास्ते पर जो लगाए उसे धर्म पत्नी कहते हैं। और धर्म करते करते पति और पत्नी परमेश्वर तक पहुंचे, इसीलिए उसे पति परमेश्वर कहते हैं। पर आजकल की पति और पत्नियां अपना उद्देश्य तो भूल गए, भोग साधन उपलब्ध कराए उसे पत्नी कहते हैं, और जो भोग साधनों में उलझाए रखे उसे पति कहते हैं। जरत्कारु ऋषि विवाह नहीं कर रहे थे। उनका संकल्प था कि मेरे नाम जैसी ही कोई कन्या मिलेगी जिसका नाम जरत्कारु होगा तो ही मैं विवाह करूंगा। उन्हें पत्नी भी जरत्कारु नाम की मिली, दोनों का पति पत्नी का नाम दोनों ही जरत्कारु था। जरत्कारु ऋषि भगवान सूर्य के अनन्य उपासक थे। संध्या हुई तब भगवान सूर्य की उपासना करना, सूर्योदय हुआ तब भगवान सूर्य की उपासना करना। उनका नियम इतना अटल था। एक दिन वो किसी यात्रा पर गए थे। जब वापस आए तो बड़े थके हुए मालूम हुए, थके हुए थे और उन्होंने जरत्कारु पत्नी की गोद में सिर रखा। जैसे ही सिर रखा और रखते ही उन्हें नींद आ गई। नींद आ गई तो संध्या का समय हो रहा था, छः सवा छः कुछ बज रहे थे, सूर्य ढलने को थे, अस्ताचल को जाने को थे। तो पत्नी देखती है कि पतिदेव को आंख लग गई है, वो भी ऋषि पति है। कुत्ता भी सोया हुआ हो तो उसे नींद से नहीं जगाना चाहिए, ये तो पति सो रहे और वो भी एकनिष्ठ पति, वो भी नियमनिष्ठ पति सो रहे। पर Patni ka dharm kya hai कि अगर धर्म से च्युत होता हुआ पति है तो उसे पत्नी धर्म के रास्ते पर लगाए, इसीलिए उसका नाम धर्म पत्नी है। धर्म के रास्ते पर जो लगाए उसे धर्म पत्नी कहते हैं। और धर्म करते करते पति और पत्नी परमेश्वर तक पहुंचे, इसीलिए उसे पति परमेश्वर कहते हैं। पर आजकल की पति और पत्नियां अपना उद्देश्य तो भूल गए, भोग साधन उपलब्ध कराए उसे पत्नी कहते हैं, और जो भोग साधनों में उलझाए रखे उसे पति कहते हैं। सब गड़बड़ हो गई, सब गड़बड़ हो गई। धर्म पत्नी नाम देखो कितना अच्छा है, ये मेरी धर्म पत्नी है। धर्म पत्नी, धर्म पहले लगता है, पत्नी मतलब धर्म पहले करना चाहिए, पत्नी का व्यवहार बाद में होना चाहिए। पति परमेश्वर है, पतिदेव, ये मेरे पतिदेव, वो धर्म पत्नी, ये पतिदेव। यहाँ ना देव बचा ना धर्म बचा, केवल पति और पत्नी बच गए।
तो जिस पत्नी में धर्म की अहमियत हो और पति को भी धर्म के रास्ते पर लगाए और पति पत्नी दोनों देव तक पहुंचे, उसे धर्म पत्नी और पति देव कहा जाता है। ये सही मायने में दोनों की व्याख्या होती है। ये थोड़ी कहा ये मेरी भोग पत्नी है, ऐसा थोड़ी कहा, धर्म पत्नी। तो मेरा कर्तव्य है कि पति देव सो रहे हैं, उन्हें अपने धर्म में निष्ठ होना चाहिए। इस वक्त सूर्यास्त हो रहा है और अगर मेरे पति देव अपने नियम को चूकते हैं तो पाप लगेगा उन्हें, इसीलिए मेरा कर्तव्य है कि उन्हें जगाना चाहिए। पति को नहीं जगाना चाहिए, सोते हुए किसी भी पुरुष को नहीं जगाना चाहिए, किसी भी प्राणी को नहीं जगाना चाहिए। पर जहाँ धर्म की बात आती है वहाँ किसी को भी जगाने में पाप नहीं लगता। धर्म पत्नी का तो काम है धर्म के रास्ते पर पति को लगाना। तो मैं अगर इन्हें उठाऊंगी तो कुछ भी गलत नहीं होगा, पर उठाऊं तो उठाऊं कैसे? अगर वो कुपित हो गए कि मुझे उठाया क्यों, तो ये सोच सोच में जरत्कारु कि अब जब सूर्य अस्त होता है ना तो बहुत ज़्यादा देर आसमान में नहीं टिकता, सूर्यास्त बहुत जल्दी हो जाता है। आप देखते ही देखते सूर्य डूब जाते हैं, ढलने को हो जाते हैं और अस्ताचल को चले जाते हैं। थोड़ी देर में आपको अंधेरा सा नजर आता है। तो ये सोच सोच में, कश्मकश में ये सोचती रही पत्नी जरत्कारु, ऋषि पत्नी सोचती रही, और इतने में वो क्या देखती है कि अब तो अस्ताचल को चले गए, बस अब डूब नहीं, मैं मुझे उठाना ही चाहिए। वो अपने मन में हिम्मत बांध रही है, पर देख रही है कि पाँच मिनट हो गई, दस मिनट हो गई, सोचते सोचते पंद्रह मिनट हो गई, आज तो सूर्यदेव टिके पड़े सामने के सामने, अस्ताचल को आज तो अस्थि नहीं हो रही, क्या बात है, पर अब हो ही जाएंगे। ये सोच के उसने बैठी हुई ऋषि पत्नी ने अपने हाथों से ऋषि के पैर दबाना शुरू किया। जैसे ही पैर दबाया तो हाथ लगने से ऋषि की आंख खुल गई और वे उठे और पूछा, क्या बात है? वो घबराई हुई सी बोली कि कोई बात नहीं है स्वामी, ये आ, समय हो गया ना आपकी संध्या का, तो आपकी संध्या छूट न जाए इस चिंता में मैंने आपको जगाया, और इस अपराध के लिए मुझे क्षमा करे या दंड दे, मैं दोनों के लिए तैयार हूँ। तो जरत्कारु ऋषि मुस्कुराए और कहा कि देख सामने, जब तक जब तक मैं सूर्यदेव की पूजा नहीं कर लूंगा तब तक सूर्य अस्ताचल को भी नहीं जाएगा। ये मेरे नियम की निष्ठा है। इसी को कहते हैं नियम निष्ठ पुरुष। और हकीकत थी, जब जरत्कारु ऋषि पत्नी देख रही थी कि पंद्रह मिनट से मैं जगाने का सोच रही हूं और आज सूर्यदेव को हो क्या गया है कि ये ढल ही नहीं रहे, ढल ही नहीं रहे। ढल इसीलिए नहीं रहे क्योंकि आपके ऋषि ने पूजा नहीं कर ली है। तो जब आप नियम में निष्ठ हो जाते हैं तब प्रकृति अपने नियम बदल लेती है। इसीलिए नियम में निष्ठ होना अत्यंत आवश्यक है। नियम निष्ठा आपको बहुत उन्नत बनाती है, बहुत महान बनाती है, बहुत विकसित करती है और बहुत बलवान बनाती है। इसीलिए जो भी आप चाहते हो कि आपका आत्म कल्याण होना चाहिए, कल्याण होना चाहिए, आप इस रास्ते पर बहुत तेज़ी से यात्रा करने चाहिए, उनके जीवन में नियम होना बहुत आवश्यक है। छोटा सही पर नियम होना चाहिए। वो छोटा ही होता है पर ये नियम निष्ठ बन के तगड़ा काम करता है। दिखने में भले छोटा हो पर कैसा होता है उसमें, कैसा होता है? आ, ऐसा बल होता है। प्रकृति के नियम बदल जाते हैं नियमनिष्ठ पुरुषों के लिए। तो जो अनुकूल अवस्था में किया जाए धर्मानुकूल आचरण, उसे नियम कहते हैं, और जो प्रतिकूल अवस्था में ना छोड़ा जाए उसे निष्ठा कहते हैं। तो प्रतिकूलता आए फिर भी आपका छोटे से छोटा नियम भी नहीं छूटना चाहिए, उसे निष्ठा कहा जाता है।